नमस्कार साथियों, मेरा नाम है आर के सिंह। Sanskriti IAS के यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज के एपिसोड में हम बात करने वाले हैं कि आखिर क्यों खास है इसरो का नया Mission 4.0, देखेंगे और इससे जुड़ी हुई जो भी महत्वपूर्ण बातें हैं उन पर भी संक्षिप्त रूप से प्रकाश डालेंगे। चलिए देखते हैं। चर्चा में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए सूचना है, Sanskriti IAS एक बड़ा डिस्काउंट अलग-अलग जो ऑनलाइन कोर्स हैं, लाइव है, पेन ड्राइव कोर्स है, डीएलपी कोर्स है, उन पर ये छूट प्रदान कर रही है। ये जो छूट है ये 75% तक आप प्राप्त कर सकते हैं, बशर्ते समय सीमा जो दी गई है 5 से 10 अक्टूबर 2024, इस समय सीमा के अंतर्गत अगर इन कोर्स में आप नामांकन करवाते हैं तभी आप इन छूट का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इच्छुक हैं तो नीचे दिए गए नंबर 9555124124 पर संपर्क कर सकते हैं, या फिर Sanskriti IAS की जो वेबसाइट है sanskritiias डॉट कॉम, यहाँ विजिट करके आप संबंधित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आखिर इसरो का जो नया Mission 4.0 है ये क्यों खास है, इसके बारे में अगर हम जानने का प्रयास करें तो इसके लिए एक न्यूज़ आर्टिकल लेते हैं जिसमें ये कहा गया है, why is ISRO planning to assemble chandrayaan 4 mission in space. ये क्या है, ये इसी मिशन के बारे में कहा जा रहा है। इसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि chandrayaan 4 mission will achieve the foundational technological capability to land an Indian on moon by the year 2040 and return safely back to earth. ये कहा जा रहा है और इसी कारण से ये जो मिशन है ये चर्चा का विषय बना हुआ है। थोड़ा सा इसके बाद हम बात करें तो इसरो ने अंतरिक्ष विभाग में स्वच्छता को बढ़ावा देने के लिए और पुराने कामों को निपटाने के लिए विशेष अभियान 4.0 को शुरू किया है और इसी कारण से ये जो अभियान है ये एक बार फिर से चर्चा का विषय बना हुआ है। भारतीय अंतरिक्ष जो अनुसंधान संगठन जो इसरो है, इसने खास तौर पे अगर देखें तो सैनिटेशन, स्वच्छता में सुधार और लंबित जो कार्य हैं, जो पेंडिंग वर्क है, उनको निपटाने के उद्देश्य से एक बड़ी सरकारी पहल के हिस्से के रूप में अपना विशेष अभियान 4.0 प्रारंभ किया है और इसी कारण से ये चर्चा में है। बात करें तो इसरो ने सोमवार को अपने सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म एक्स है इस पर एक पोस्ट के जरिए इस अभियान की पूरी जानकारी प्रदान की। थोड़ा सा पोस्ट को अगर हम देखने का प्रयास करें तो देखिए, इसरो का जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का एक्स है उसके ऊपर ये पोस्ट डाला गया है इसरो इस संगठन के द्वारा और इसमें सारी बातें दी गई हैं, इन पर भी हम बात करेंगे। चलिए अगर हम बात कर लें इसके बारे में जो चीज़ें दी गई हैं तो ये कहा गया है कि ये जो अभियान है ये 2 अक्टूबर से 31 अक्टूबर 2024 तक चलेगा। ये एक सतत कह सकते हैं कि अभियान समय होगा और इसमें ऑटोनॉमस बॉडी और सार्वजनिक क्षेत्र के जो डिपार्टमेंट है पीएसई, इनके सहित अंतरिक्ष विभाग जो डीओएस है, इसके तहत सभी जो कार्यालय हैं उनको इसके तहत शामिल किया जाएगा, वो इसमें भाग लेंगे। स्वच्छता में सुधार के उद्देश्यों से शुरू किया गया ये मिशन है 4.0 और अंतरिक्ष में जो कामयाबी है उसकी तरफ बढ़ रहे भारत के जो मजबूत कदम है उसका कह सकते हैं ये एक सार्थक कह सकते हैं कि प्रतिमूर्ति है और उसका ये परिचायक है। तो ये हमने देख लिया। इसके अलावा अगर हम बात कर लें तो ये क्या है कि इसरो के द्वारा अपनी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ये डाला गया कह सकते हैं पोस्ट है। 2 अक्टूबर से 31 तक चलने वाला ये जो कैंपेन है, तो इसरो ने सोमवार को ही इसके बारे में ट्वीट करके ये जानकारी दी और कहा कि बेंगलुरु में इसरो मुख्यालय ने प्रभावशाली गतिविधियों के साथ हैज़ स्पेशल कैंपेन 4 की शुरुआत की है और अब 2 से लेकर 31 अक्टूबर 2024 तक अंतरिक्ष विभाग, ऑटोनॉमस बॉडी और पीएससी सहित इसके कार्यालय विशेष जो अभियान है उसके लिए तैयारी कर रहे हैं और ये सभी इसके तहत शामिल होंगे, यही बात कही गई है। और इसके बाद क्या है कि इस अभियान की खास तौर पे चर्चा हो रही है। अब अगर बात करें कि आखिर क्या है अब इसका अगला नेक्स्ट मिशन, तो देखिए इसरो जो 4.0 है, यानी कह सकते हैं कि इसरो का ये कहना है कि 4.0 जो है ये स्वच्छता बढ़ाने और पुराने जो कार्य हैं, जो पेंडिंग वर्क हैं, उनको निपटाने पर खास तौर पे फोकस होगा। ये जो अभियान है ये प्रशासनिक जो सुधार है, लोग जो शिकायत है यानी जो विभाग जुड़े हुए हैं उससे, और ख़ास तौर पे DARPG जो है यानी जो department of administrative reforms and public जो ग्रेवियंस है उसके दिशा निर्देशों के अनुरूप पिछले 3 वर्षों की जो मेहनत है, जो लगातार प्रयास किए गए हैं, उसको ये दर्शाता है और इसको अब सफल बनाना है, ये अपील की गई है इसरो के द्वारा। यही नहीं, इस मिशन को और बेहतर बनाने के लिए जो नोडल अधिकारी हैं वो नियुक्त किए गए हैं और अभियान की जो योजना है वो बनाने और इसके रेगुलेशन के लिए हर स्तर पे ख़ास तौर पे जो मीटिंग्स हैं, जो बैठकें हैं, उनका आयोजन किया जा रहा है। इसके अलावा अभियान के दौरान सारा जो वर्क होगा वो प्रशासनिक सुधार और शिकायत विभाग के द्वारा निर्धारित जो गाइडलाइंस होंगे, जो दिशा निर्देश होगा, उसका पालन करते हुए किया जाएगा। अब इसके अलावा अगर बात करें तो इसमें जो इसरो है ये आपके लिए महत्वपूर्ण है, तो थोड़ा सा इसरो के बारे में संक्षिप्त जानकारी ले लेते हैं। इसरो का जो पूरा नाम है कह सकते हैं कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन है, इसी को हम शॉर्ट में इसरो कहते हैं। देखिए, भारतीय जो अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो है, ये भारत की अंतरिक्ष एजेंसी है। भारत के स्पेस में जो भी कार्यक्रम है, जो विभिन्न गतिविधियां हैं, जो अलग-अलग मिशन है, उस पर खास तौर पे उसके लिए सबसे उत्तरदायी जो संस्था है वो इसरो है।
इसरो ही सारे विषयों पर विचार विमर्श करती है, किस क्षेत्र में क्या कार्य करना है, उसके लिए कौन से कदम उठाने हैं, आने वाले समय में कौन से प्लान है, कौन से मिशन है, ये सारी बातें सरकार के सामने यही संस्था रखती है। इसका जो गठन है वो 15 अगस्त वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर को किया गया था। इसका जो हेडक्वार्टर है वो बेंगलुरु में है। और अगर बात करें कि आखिर इसरो का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो देखिए, विभिन्न राष्ट्रीय आवश्यकताओं के लिए अंतरिक्ष जो प्रौद्योगिकी है उसको विकसित करना और उससे जुड़े हुए जो भी एप्लीकेशन है उनको डेवलप करना इस एजेंसी का मुख्य उद्देश्य है। और इसी को ध्यान में रखते हुए विभिन्न जो कार्यक्रम है वो ये संचालित करती है और उसके लिए सरकार को रिपोर्ट करती है। तो इस तरह से हमने देख लिया कि आखिर इसरो है क्या और ये क्यों चर्चा में है, इसका जो अभियान 4.0 है वो क्यों चर्चा में है, किस लक्ष्य के साथ ये अभियान प्रारंभ किया जा रहा है और ये क्यों महत्वपूर्ण है, इस पर हमने चर्चा कर ली। तो आज के एपिसोड में इतना ही। नए एपिसोड में एक नए विषय के साथ फिर मिलेंगे, तो आप हमारे साथ बने रहें, इसके लिए धन्यवाद।